Hi friends welcome back to our channel तो आज हम जा रहे हैं shopping पे। आज सैटरडे है। लास्ट वीक में जाने का प्लान था जो इसके वजह से फेल हो गया था।
नहीं जा पाए थे।
हाँ तो आज हम जा रहे हैं और पूरा ही ब्लॉग में दिखाएँगे कि आज हम क्या क्या किए। तो
हमारा ऑटो आ गया है नोटिफिकेशन पॉपअप हुआ।
हाँ चलो मिलते हैं।
ऑटो में जाते वक्त हम दोनों यही डिस्कस कर रहे थे कि आज क्या कर सकते हैं और हम लोगों ने एक प्लान चॉकआउट पहले से ही करके रखा था। तो सोच रहे थे कि आज कितने अच्छे तरीके से आप लोगों को दिखाएँ। पर आज वीकेंड था, सैटरडे का दिन और सारे लोग ही ऑलमोस्ट पूरे वीक के बाद निकले हैं घर से बाहर कहीं ना कहीं जाने के लिए, इसलिए इतना ज़्यादा ट्रैफिक हो रहा है। मुझे तो एक टाइम पे तो बहुत ज़्यादा बोरिंग लग रहा था कि कब तक मैं पहुँच जाऊँ और धूप के वजह से मैंने सोचा था मैं सनग्लास पहन लूँ, बट धूप नहीं था तो मैंने सनग्लास का बना लिया था हेयर बैंड। फिर आके में हम लोग पहुँचे थे आर आर बेकर्स बोल के एक जगह है यहाँ पे जहाँ पे bakery का सामान मिलता है। तो आगे आगे देखते रहिए और पता चलेगा कि क्यों इस शॉप पे हम लोग आए हैं। यहाँ पे आने के बाद मुझे पता चला कि bakery में जो जो चीज़ें इस्तेमाल होता है यहाँ पे सारे चीज़ें हैं। ये मेरे लाइफ में फ़र्स्ट टाइम था कि ऐसे वाले कोई शॉप में मैं आई थी, क्योंकि इससे पहले bakery के सामान के जो दुकान होते हैं होलसेलर्स, वहाँ पे मैं कभी नहीं आई थी। तो ये जो सारे हैं, ये सारे बहुत सारे चीज़ें से जो फ्लेवर्स के लिए होते हैं, मुझे उतना सारे चीज़ें नहीं पता है। इसमें बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट श्रेया है, बट श्रेया तो यहाँ पे देखने के बाद जैसे सेल लगता है ना किसी चीज़ में मॉल में, वैसा एक्साइटमेंट के साथ सारा चीज़ वो देखने लगी थी। तो मैं उसके एक्साइटमेंट को रोकना नहीं चाहती थी। तो मैं देख रही थी यहाँ पे रियल फ्रूट्स के साथ जो केक्स बनता है उसके पल्प्स रखे हुए थे, फिर यहाँ पे बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स रखे हुए थे और यहाँ पे था फ्लेवर्स। ये सारे फ्लेवर्स फ्रूट फीलिंग बोल के कुछ था। फ्रूट फीलिंग का मतलब जो मुझे समझ आया है कि एक के केक के अंदर जो चीज़ें डालते हैं तो वही सारे चीज़ें हैं। तो तरह तरह के वेरिएशंस थे, बहुत सारे चीज़ें थे। और ये था शायद कप केक का मोल्ड्स, देखने में बहुत क्यूट लगता था। ऐसे मोल्ड्स मैंने सिर्फ और सिर्फ जब कप केक खरीद के खाए हैं वही देखे थे। और ये सारे शायद केक के ऊपर जो डिज़ाइंस होते हैं उसके लिए ही ये सारे चीज़ें वहाँ पर मिल रहा था। सारे एडिबल्स ही है जो वहाँ पे लिखा था, जो मुझे पता चला। बहुत अच्छा भी लग रहा था और एक्साइटिंग लग रहा था कि ऐसी चीज़ें मैं पहली बार एक्सप्लोर कर रही हूँ। पहले तो मैं कभी ऐसा चीज़ें मैंने एक्सप्लोर नहीं किया, सिर्फ केक शॉप में जाते थे और केक मंगाते थे और खाते थे। फिर आई आ, मैंने और एक सेगमेंट देखा, वहाँ पे चेरीज़ थे, वहाँ पे कोको पाउडर्स थे, बहुत कुछ चीज़ें थे, जेम्स थे, बहुत चीज़ें जो सारे बेसिकली केक को डिज़ाइन करने हुए लगता है ना, वो सारे सारे चीज़ें यहाँ पे थे। तो जो लोग बेकिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो या बेकिंग करते हो, I think उन लोगों के लिए ये वाला दुकान बहुत सही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे वो सारे सामान थे जो भी एक अच्छे केक बेक करने के लिए चाहिए होता है। ये जो बेक शॉप है, मुझे जितना समझ आया कि यहाँ से लोग होलसेल में चीज़ें लेते हैं। मैंने देखा भी कि बहुत सारे लोग ऐसे लिस्ट भेज के बहुत सारे सारे सामान लेके जा रहे हैं और मैं वही सारे सामान यहाँ पे दिखा रही थी, आप लोगों के लिए ही शूट किया है कि पता नहीं हम लोगों में से आप लोगों को, बहुत लोगों को शायद बेकिंग में इंटरेस्ट रहेगा। तो अगर आप लोग Bangalore में हो तो ऐसे bakery are are bakers बोल के है तो आप लोग यहाँ से ले सकते हो। ये कोई पेड प्रमोशंस नहीं है। मुझे पर्सनली उन लोगों का कलेक्शंस बहुत अच्छा लगा, उनका स्टॉक्स बहुत है। जैसे यहाँ पे फूड कलर थे, फूड एसेंस थे, जो भी केक्स में इस्तेमाल किया जाता है सारे सारे चीज़ यहीं पे थे। और मैं यहाँ पे देख रही थी कि कितने सारे वेरिएशन की चीज़ें उनके पास है। ऑलमोस्ट अगर बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर से लेके जो भी चीज़ें, मिल्क, फ्रेश क्रीम जो भी चाहिए होता है cake baking के लिए, सब कुछ यहाँ पे इन लोगों के पास था। और उनके जो स्टाफ्स थे वो लोग बहुत ज़्यादा पोलाइट थे, हम लोगों को भी बता दे रहे थे कि क्या क्या चीज़ें हम लोगों को लेना है। एक्चुअली श्रेया को कुछ चीज़ें बेक करना है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे आए थे और घर से बहुत नज़दीक भी था, लगभग डेढ़ किलोमीटर में। उसके बाद हम लोग चले गए थे cafe में, क्योंकि आज सुबह ब्रेकफास्ट के बाद हम लोग कुछ खाए नहीं थे, क्योंकि काम था कुछ घर का, तो इसीलिए सोचे थे कि जब ये सब चीज़ें लेने ही बाहर जाएंगे तो कुछ खा लेंगे। तो ये जो एक एरिया है ये हमारे घर से बहुत नज़दीक में ही है, मैक्सिमम वही हाफ अ किलोमीटर या दो किलोमीटर के अंदर। तो यहाँ पे बैक टू बैक तीन कैफ़ेज़ थे और पब्स भी। तो मैंने सोचा और श्रेया ने भी डिसाइड किया कि Glen's Bake House चलते हैं। ये बेक हाउस काफ़ी पुराना है, देखने में बहुत ज़्यादा इन लोगों ने रेनोवेट किया है, मॉडर्नाइज़ किया है, फिर भी इसमें एक ज़्यादा एक क्लासी टच है। और बोल सकते हो कि ये मुझे जितना पता है कि नाइनटीन एटीज़ का है, उस टाइम से ये चल रहा है, तब समझ ही सकते हो कि कितना पुराना है। पर इन लोगों का पेस्ट्रीज़ हो, कुकीज़ हो, केक्स हो और टार्ट हो, कितने सारे इनका यहाँ पे कलेक्शंस है। मुझे तो बहुत बहुत अच्छा लगा और बहुत क्यूट भी थे। और क्योंकि ना ये फेस्टिवल का टाइम है और विंटर है और क्रिसमस आने वाला है, तो इनके स्टॉक बहुत ज़्यादा अच्छे थे। तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। मैं टेबल्स पे जाने से पहले यहीं पे रुक गई थी देखने के लिए क्या क्या चीज़ें हैं। मैंने बहुत बार पहले इसके पास से गुजरी तो हूँ, बट मैं कभी इसके पास आई नहीं हूँ, क्योंकि बहुत सारे दूसरे कैफ़ेज़ में या रेस्टोरेंट में जाते थे और पूजा के बाद से आने के बाद उतना ज़्यादा बाहर नहीं निकले तो, तो आज सोचा था कि जब आएंगे तो यहीं पे आएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे पेस्ट्रीज़ है, टार्ट्स है, तो बहुत अच्छा भी लग रहा था। तो अंदर जब गए तो देखा उतना ज़्यादा क्राउडेड नहीं था, दो ये सैटरडे था, धीरे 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 क्राउड आने लगा था। तो हम लोग सोच रहे थे कि कहाँ पे जाए। एक चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा, ये ब्रिक आर्ट जैसा इनका जो वॉल है वो, और उसके ऊपर जो दीवार में ग्राफिटी नहीं बोल सकते, दीवार पे जो पेंटिंग्स थे ना वो बहुत अच्छे थे और बहुत मीनिंगफुल थे। उसमें से शायद इस cafe का एक जो स्टोरी है वही कुछ रेप्लिकेट किया था। तो मैं बैठ के वो सब चीज़ें देख रही थी और मैंने श्रेया को बोला था अच्छे से इसको रिकॉर्ड करने के लिए, क्योंकि ये जगह मैं पहली बार आई और मुझे बहुत ज़्यादा मैं इम्प्रेस थी इस जगह से, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लग रहा था इसका एम्बियंस, क्योंकि आज का जो मॉडर्नाइजेशन का भी एक टच था और थोड़ा सा पहले ज़माने का कैफ़ेज़ जैसे होते थे ना, उसका भी एक टच था तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और धीमा धीमा वहाँ से केक का, पेस्ट्रीज़ का बनने का एक खुशबू भी आ रहा था और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तो सोच रही थी कि इस जगह से कितने स्टोरी रिलेट होते होंगे। जब पहले के ज़माने में यहाँ पे लोग आते थे, जो आप फ़ोटोज़ में देख सकते हो, ये जो आर्ट बना हुआ है कि कैसे वहाँ पे सर्व किया जाता था तो सारे स्टोरीज़ को ये लोग सम अप करके ये पेंटिंग्स के तौर पे या बोल सकते हो ये ड्राइंग के तौर पे यहाँ पे बनाया है। तो मैं यहाँ पे बैठ के वही देख रही थी, फिर आई मेनू की बारी कि क्या हम लोग ऑर्डर करेंगे। पर्सनली मैं इस टाइप इस चीज़ में बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब हूँ क्योंकि मेरे हाथ में अगर मेनू पकड़ा दिया जाए तो मैं शायद एकदम भी डिसाइड ना कर पाऊँ। बट हाँ मैं दिमाग में सोच लिया था कि क्या खा सकते हैं या क्या ऑर्डर कर सकते हैं। तो वही चीज़ें हम लोग देख रहे थे। इन लोगों का एक्सटेंसिव मेनू है, ऐसा नहीं मैं बोलूँगी, पर जो भी मेनू है तो मुझे भी, मैं सोच रही थी कि यहाँ पे बहुत सालों पुराना है, कैसा होगा या नहीं होगा, पर रिव्यू तो मैंने गूगल्स में अच्छे ही देखे थे। तो मैं सोच रही थी कि मैं क्या लूँ। तो श्रेया ने जब पूछा तो मैंने बोला कि हाँ मैंने ये डिसाइड किया है तो मैं यही लूँगी। फिर मैंने बुलाया है उनके ये स्टाफ को के ऑर्डर लेने के लिए और मैंने पूछा कि उनके वहाँ का स्पेशलिटी क्या है। तो बताया तो है उन लोगों ने कि क्या स्पेशलिटी है। तो उसी हिसाब से हम लोगों ने ऑर्डर कर दिया है और सोच रहे थे कि यहाँ पे आने के बाद जो ये पहला ऑर्डर हम लोग कर रहे हैं कैसा होगा। तो पहले हम लोगों ने किया था पेरी पेरी फ़िश फिंगर। देखने में तो यमी ही लग रहा था और प्रेजेंटेशन इनका अच्छा था। तो मैंने सोचा ठीक है तो खा के देखते हैं क्योंकि ये रिकमेंडेशन उन लोगों ने ही किया था। तो जब ये पेरी पेरी फ़िश फिंगर आ गया, फ़िश क्योंकि हम लोग बंगाली है बहुत पसंद है और फ़िश फिंगर भी बहुत ही पसंद है, तो सोच रहे थे कि यहाँ का फ़िश फिंगर कैसा होगा क्योंकि ये जो फ़िश इन लोगों ने इस्तेमाल किया था बासा था। हम लोग एक्चुअली कोलकाता में भेटकी का खाते हैं, बट बासा भी शायद अच्छा होगा। बट हाँ हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा लगा, मेरा भी और श्रेया भी, क्योंकि दोनों को ही ये वाला बहुत अच्छा लगा। श्रेया को थोड़ा सा तीखा और थोड़ा सा गर्म लग रहा था क्योंकि तभी सर्व हुआ था इसीलिए, बट मुझे गर्म खाना पसंद है, मुझे वैसा कुछ फील नहीं हो रहा था। फ़िश भी बहुत फ्रेश था और इन लोगों ने जैसे मैरिनेट किया था और ऊपर का क्रम्स बहुत बहुत ज़्यादा क्रिस्पी था, मुझे तो बहुत पसंद आया था, श्रेया को भी पसंद आया था। और उसने अलग से मंगाया था फ्रैपे, क्योंकि श्रेया कभी भी अगर कोल्ड कॉफ़ी मंगाती है तो उसमें उसको एकदम ओरिजिनल ऑथेंटिक जो कॉफ़ी होता है फ्रैपे में तो वही मंगाती है, तो उसने वो मंगाया था। मैंने अलग से कुछ नहीं मंगाया था क्योंकि मुझे सर्दी के टाइम पे ज़्यादा ठंडा पीना पसंद नहीं है, तो मैंने बोला था ठीक है मैं तुमसे शेयर कर लूँगी। इसके बाद हम लोग वेट कर रहे थे कि और क्या चीज़ हम लोगों ने जो ऑर्डर किया है वो कैसा रहेगा, क्योंकि ये पहला जो डिश आया था हमारे पास उसका एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा था, तो शायद आप लोग देख के ही समझ पा रहे हो कि हम लोग कितना एंजॉय करके वो खा रहे थे। इसके बाद आया जो मैं कभी भी कोई cafe में जाऊँ ट्राई करना नहीं भूलती हूँ, that is चीज़ी गार्लिक ब्रेड घर में भी मैंने ये बनाया है बट कहीं पे भी मैं जाती हूँ तो मुझे चीज़ी गार्लिक ब्रेड बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने वही ऑर्डर किया और उसके साथ हम लोगों ने ऑर्डर किया था pasta. हम लोगों ने रेड सॉस pasta ऑर्डर किया था, जिसको बोलते हैं रेड पेस्टो सॉस pasta. इसके साथ एक एडिशन दिया था उन लोगों ने that is sun dried tomato जो कि मुझे बहुत पसंद है। तो जब सामने आया कि ये चीज़ी जो गार्लिक ब्रेड खुद को रोक नहीं पाया और फाइनली हम लोगों ने टॉस कर लिया और बाइट लिया। पहले बाइट में ही समझ में आ गया था ये बहुत अच्छा था। ऊपर मोज़रेला चीज़ दिया था या पता नहीं, बट अच्छा था। एकदम लास्ट में हम लोग ने डिज़र्ट के तौर पे मंगाया था एक मैक्रोन्स, पाइनएप्पल मैक्रोन्स, जो बहुत अच्छा है और मुझे और श्रेया दोनों को ही मैक्रोन्स पसंद है। उसके साथ मंगाया था छोटे छोटे एकदम एक चॉकलेट कप केक्स, एक रेड वेलवेट कप केक्स और मेरे पसंदीदा लेमन टार्ट। ये देखने में ही इतना क्यूट था और खाने में उतना ही अच्छा लगा था। तो इसीलिए मैंने श्रेया को बोला था तुम जब घर में कभी ट्राई करोगी तो एक बार ना एक बार ज़रूर ये ट्राई करना। बाकी सारी चीज़ें देख सकते हो कितने अच्छे थे और एकदम प्राइस भी बहुत बहुत ज़्यादा सस्ता था। ऐसा नहीं कि बहुत प्राइसी या ओवर प्राइस्ड है ये वाला cafe, बहुत बजट फ्रेंडली है और अच्छा भी है। इस cafe का और एक चीज़ मुझे बहुत पसंद आया, उनका जो जिसमें उन्होंने बिल दिया था ना, that was just like a book. तो समझ में आ रहा है कि एक पुराना cafe है, उनका कितना खासियत था और कितना बारीकी से हर चीज़ों को उन लोगों ने बनाया था। तो मैंने बहुत कम ही देखा है, आ, शायद आप लोगों ने देखा होगा, पर मैंने बहुत कम देखा है कि ऐसे कोई चीज़ के अंदर वो लोग देते हैं जिसमें इतना ज़्यादा उन लोगों ने चीज़ों को यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे प्रिंट करवाया है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये देख के। और इसके अंदर जब हम लोगों ने खोला तो वहाँ पे दिखा था कि हम लोगों का जो बिल आया था तो वो I personally feel very good यहाँ पे विज़िट करने के बाद। तो लौटने के बाद हम लोगों ने कुछ पार्सल भी करवा लिया था क्योंकि पूरा खाना कंप्लीट नहीं कर पाए। और बाहर जो ये जगह बना था ना, यहाँ पे वो लोग pizza बना रहे थे और बेक कर रहे थे, जैसे पहले के टाइम पे एकदम होता था, ओवन में नहीं, एकदम भी यहाँ पे बेक कर रहे थे। और बाहर से भी ये बहुत बहुत अच्छा ये लुक्स अच्छा लग रहा था मुझे देख के। तो मैंने सोचा क्यों ना भैया जो बना रहे हैं वो वाला चीज़ एक बार pizza बनाने का आप लोगों के लिए मैं एक बार रिकॉर्ड कर लूँ। मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लग रहा था कि अभी भी ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पे ऑथेंटिकली pizza बनाया जाता है। तो यहाँ पे मैं वेट कर रही थी।
bakery के शॉप में हम लोग सामान खरीदने लग गए थे, तो क्या हमने खरीदा वो हम दिखा नहीं पाए थे क्योंकि उसके बाद फिर हम चले गए थे cafe में खाने के लिए। तो आइए चलिए देखते हैं बॉक्स खोल के कि हमने क्या क्या लिया है। इन लोगों ने लॉक भी बहुत अच्छे ढंग से किया है। मैं एक एक करके निकालती हूँ चीज़ें।
तो ये है डार्क चॉकलेट का कंपाउंड। इसमें है different kind of essence and colours जो फ्लेवर्स हम लोग यूज़ करेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे अचानक से मैं ये सब क्यों खरीद रही हूँ, तो इसका वजह ये है कि विंटर आ रहा है और this is the perfect time जब बेकिंग बहुत सही होता है और मुझे बहुत टाइम से ही अच्छा लगता है, पसंद है बेकिंग करना। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ सामान के साथ में मैं करूँ। तो ये है केक का टिन, मेरे पास है बट वो बस सिंगल है, वो फ्लावर शेप का है। तो एक राउंड जो नॉर्मल केक का टिन का साइज होता है, एक वो लिया है। उसके बाद में इसमें क्या है, इसमें हमने लिया है कप केक्स के मोल्ड, पेपर वाले हैं जिसमें कि एक्चुअली कप केक बेक होता है। तो ये मुझे बहुत ही क्यूट लगा। और इसमें है कुछ नोजल्स, थ्री थ्री मैंने लिया है, बाकी मेरे पास ऑलरेडी है। ये और एक एसेंस है जो रह गया था। फिर है यहाँ पे चेरी। चेरी इसलिए मुझे चेरी पसंद नहीं है, बट देवीना को स्ट्रॉबेरी केक, चेरी, ये सारी चीज़ बहुत पसंद है, तो उसने अपने लिए पर्टिकुलरली लिया है चेरी, जो उसने बोला है कि मेरे लिए एक केक तुम बनाना। और ये है नाइफ, और ये तो सिंपल व्हिप्ड क्रीम है जो हम यूज़ करेंगे। और जो सबसे अच्छा चीज़ है वो है ये तीन फ्लेवर्स। ये हमने लिया है ब्लूबेरी, ये लिया है ऑरेंज और ये है स्ट्रॉबेरी। जैसा मैंने बोला देवीना को बहुत पसंद है तो उसने ये लिया है। ये तो पैलेट नाइफ है। और ये जो है ये है टार्ट का मोल्ड। टार्ट बहुत अच्छा लगता है खाने में, हमने आज भी एक्चुअली खा के आए हैं, आप देखा होगा आपने। तो ये टार्ट का मोल्ड है। ये है डेकोरेशन के लिए बॉल, ये इडेबल होता है तो ये लिया है हमने डेकोरेशन के लिए। और कुछ नहीं है। ये है पाइपिंग बैग और ये है मेजरिंग कप्स, स्पून छोटे वाले। तो इतना ही सब कुछ हमने लिया था बिकॉज बाकी सारे चीज़ थे और कुछ भी नहीं है। थोड़ा सा ईस्ट है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है हमारा इसमें।
सब हो गया। तो हमने इतना सा ही सामान लिया, बाकी बहुत कुछ ही थे, हमको उतना ज़रूरत नहीं था। मैं बहुत बेसिक सा भी घर में बेकिंग कर रही हूँ। जब मैं अगर सेल करूँ कि इन फ्यूचर कभी भी तो फिर मैं ज़रूर ज़्यादा चीज़ें लूँगी। अभी के लिए मैंने ये सारी चीज़ लिए और अब मैं इसका बनाना चालू करूँगी। वो मैं कल बनाऊँगी, आज नहीं बनाऊँगी और बिकॉज़ आज ऑलरेडी बहुत लेट हो गया है वी आर टायर्ड तो कल से हम लोग बेकिंग स्टार्ट करेंगे। हम लोग नहीं, मैं करूँगी। देवलीना सिर्फ़ केक खाना पसंद करती है बिकॉज़ उसको बेकिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं है। उसको बाकी खाना बनाने बोलो, chicken का रेसिपीज़ मटन का रेसिपीज़ वो बहुत अच्छा बनाती है बट बेकिंग मेरा डिपार्टमेंट है। तो मैं कल से ये बनाना चालू करूँगी। तो आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहिए और क्या क्या मैं बनाऊँगी बेकिंग की चीज़ें, उसको देखने के लिए ऑब्वियसली हमारे चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। हम और भी बहुत सारी चीज़ें डालते हैं, रेसिपीज़, daily vlog, उसके लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएँ कि आप लोगों को किस टाइप का हमारा vlog पसंद आता है, हम क्या क्या रेसिपीज़ आपके साथ बना के शेयर करें और किस टाइप का केक बनाएँ। ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा बिकॉज मैं अभी जस्ट बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। सो, हमारे चैनल के साथ बने रहे। Thank you so much for watching and keep loving us.